शुभ प्रभात विद्यार्थियों, आज के हिंदी कक्षा में आप सभी विद्यार्थियों का मैं पुनः स्वागत करता हूँ और आशा करता हूँ कि सभी विद्यार्थी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। आज की इस कक्षा में हम सूरदास जी के जीवन परिचय के बारे में पढ़ेंगे एवं उनके द्वारा रचित पद्य के बारे में जानेंगे। तो चलिए आज हम जो है सूर अभी हम सर्वप्रथम सूरदास जी के जीवन परिचय के बारे में जानते हैं कि उनका जीवन किस प्रकार का था एवं उन्होंने अपने जीवन में क्या-क्या कार्य किए। कक्षा प्रारंभ करने से पूर्व मैं आप सभी विद्यार्थियों से निवेदन करता हूं कि आप में जितने भी विद्यार्थी नए हैं वह सभी अपने YouTube channel को सब्सक्राइब करें एवं अपने अपने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो है आपको आने वाले किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिलती रहे। साथ ही साथ मैं आपसे यह भी निवेदन करता हूं कि जिन विद्यार्थियों ने अभी तक स्नैप ऐप को इंस्टॉल नहीं किया उसे इंस्टॉल करें, लॉगिन करें तथा जो है अपनी कक्षा को उसमें प्रारंभ करें ताकि आपको पढ़ने पाठ्य सामग्री से संबंधित जो भी आपकी नोट्स हैं या फिर आपकी कोई पीडीएफ फाइल्स है या फिर वर्ड में कोई भी नोट्स हैं तो वो आपको वहाँ आसानी से उपलब्ध हो जाएंगे। तो चलिए अब जो है सूरदास जी के जीवन परिचय के बारे में प्रारंभ करते हैं। सूरदास जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? सूरदास जी का जो जन्म हुआ था वह रुनकता या रेणुका क्षेत्र, जिला आगरा, उत्तर प्रदेश में माना जाता है। सूरदास जी का जन्म कहाँ हुआ था? हम्म, रुनकता या रेणुका क्षेत्र। आप साधारण भाषा में इतना भी कह सकते हैं कि जो है जिला आगरा, उत्तर प्रदेश में माना जाता है। माना जाता है, कंफर्मेशन नहीं है बिल्कुल एकदम कि भैया सौ परसेंट जो है कंफर्म है कि वहीं पर हुआ था, पर माना जाता है। कुछ विद्वानों ने दिल्ली के निकट सीही ग्राम में इनका जन्म स्थान माना है। कुछ विद्वानों का मानना था कि जो है उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में इनका जन्म हुआ है और कुछ का मानना है दिल्ली के निकट सीही ग्राम में। सूरदास मथुरा और वृंदावन के बीच गौ घाट पर रहते थे। कहाँ रहते थे? सूरदास जी जो है मथुरा और वृंदावन के बीच में एक गौ घाट है, वहां पर रहते थे। वे महाप्रभु वल्लभाचार्य के शिष्य थे तथा पुष्टिमार्गी संप्रदाय के अष्टछाप कवियों में उनकी सर्वाधिक प्रसिद्धि थी। पुष्टिमार्गी एक संप्रदाय है, ठीक है, उसके जो है अष्टछाप कवियों में, उसमें जो है आठ कवि जो है अति विशेष थे। उनमें जो है उनकी सर्वाधिक प्रसिद्धि किसकी थी? सूरदास जी की।
सूरदास जी के बारे में कहा जाता है कि वे जन्मांध थे, यानी कि जन्म से ही अंधे। परंतु उनके काव्य में प्रकृति एवं श्री कृष्ण की बाल लीलाओं आदि का वर्णन देखकर ऐसा प्रतीत ही नहीं होता है कि वे जन्मांध थे। सूरदास सगुणोपासक कृष्ण भक्त कवि थे। वे क्या थे जन्म से? जन्म से अंधे थे, परंतु उनके काव्यों के बारे में जब, उनके काव्य जब पढ़े जाते हैं और जो उन काव्यों में उन्होंने प्राकृतिक का वर्णन, प्रकृति का वर्णन किया है और बाल लीलाओं का जो वर्णन किया है उन्होंने, उसके बारे में पढ़ करके, देख करके ऐसा जो है मतलब प्रतीत ही नहीं होता है ऐसा कि वे जन्म से अंधे थे। और जो सूरदास जी थे, वो क्या थे? सगुणोपासक कृष्ण भक्त कवि थे। वे सभी गुणों के उपासक जो है, कृष्ण भक्त के कवि थे। उनकी जो है कवि, कविताओं में कृष्ण की भक्ति झलकती है। कृष्ण की बाल लीलाओं के बारे में पता चलता है। उन्होंने कृष्ण के जन्म से लेकर मथुरा जाने तक की कथा और कृष्ण की विभिन्न लीलाओं से संबंधित अत्यंत मनोहर पदों की रचना की है। श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन अप, अपनी सहजता, मनोवैज्ञानिकता और स्वाभाविकता के कारण वे अद्वितीय कहलाते हैं, यानी कि जो है एक विशिष्ट व्यक्ति। वे मुख्यतः वात्सल्य और श्रृंगार के कवि हैं। वात्सल्य रस एवं श्रृंगार रस। सूरदास का अलंकार विधान विधान उत्कृष्ट है। उसमें शब्द चित्र उपस्थिति कर, उपस्थित करने एवं प्रसंगों की वास्तविक अनुभूति कराने की पूर्ण क्षमता है। यानी कि जो इन्होंने सूरदास जी के द्वारा जो पद या दोहे लिखे गए हैं, उन पदों में आप जब उन पदों को पढ़ोगे तो ऐसा अनुभूत होता है कि ये वास्तविकता में चल रहा हो, या फिर ये वास्तविकता मतलब जो है कवि के सामने वास्तविकता जो घटी थी उसको उन्होंने शब्दों में उतारा है, मतलब वास्तविकता की अनुभूति होती है। सूरदास जी ने अपने काव्य में अनेक अलंकारों के साथ साथ उपमा, उत्प्रेक्षा और रूपक का कुशल प्रयोग किया है। सूरदास जी की भाषा कौन सी है? ब्रज भाषा है। कौन सी है? ब्रज भाषा। साधारण बोलचाल की भाषा को परिष्कृत कर, यानी कि सुधार करके उन्होंने उसे साहित्यिक रूप प्रदान किया है। उनके काव्य में ब्रज भाषा का स्वाभाविक, सजीव एवं भावानुकूल प्रयोग है। मतलब सही जगह पर सटीक बात उन्होंने जो है प्रयोग करके लिखी है।
सूर के सभी पद गेय हैं, मतलब गाए जाते हैं, गाकर बोले जाते हैं। वे किसी न किसी राग से संबंधित है। उनके पदों में काव्य और संगीत का अपूर्व संगम है, इसलिए सूर सागर को राग सागर भी कहा जाता है। यानी कि सूरदास जी के द्वारा जो सूर सागर लिखा गया है उसको राग सागर भी इसीलिए कहा जाता है। सूर सारावली और साहित्य लहरी सूरदास की अन्य प्रमुख काव्य कृतियाँ हैं। पाठ्य पुस्तक में इनके दो पद संकलित हैं। कितने पद लिए गए हैं? दो पद लिए गए हैं। पहले पद में श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन है। कौन, किसका वर्णन है? श्री कृष्ण की बाल लीला का वर्णन। खेल में हार जाने पर श्री कृष्ण अपनी हार को स्वीकार नहीं करते, <clears throat> स्वीकार नहीं करना चाहते। यहाँ बाल मनोविज्ञान का सूक्ष्म चित्रण देखा जा सकता है। दूसरे पद में गोपियाँ आपस में, दूसरे पद में क्या था? गोपियाँ आपस में अपनी सखियों से कृष्ण की मुरली के प्रति जो रोष प्रकट करती हैं, जो दुख प्रकट करती हैं, क्रोध प्रकट करती हैं, उससे कृष्ण के प्रति उनका प्रेम ही प्रकट होता है। मुरली कृष्ण के नज़दीक ही नहीं है, वह जैसा चाहती है कृष्ण को वैसा ही करवा दे, करवा देती है। इस तरह एक तो वह उनकी आत्मीय बन बैठी और दूसरे वह गोपियों को कृष्ण का कोप भाजन भी कर बनवाती है। इस पद में गोपियाँ मुरली के प्रति ईर्ष्या भाव प्रकट करती है कि जो है किस प्रकार से वो मुरली जो है वो एक तो जो है श्री कृष्ण की बहुत प्रिय हो गई है और ऊपर से जो है हमारे ऊपर गुस्सा भी करवाती है श्री कृष्ण का। इस प्रकार अनेक अच्छे अच्छे शब्दों के द्वारा हम इसमें जो है गोपियों और श्री कृष्ण के बारे में, गोपियों का मुरली के ऊपर ईर्ष्या ईर्ष्या करते हुए जो है इन पदों को पढ़ेंगे। तो चलिए, प्रथम पद्य। खेलन में काको गुसेया, खेलन में काको गुसेया, हरिहारे जीते श्रीदामा, हरिहारे जीते श्रीदामा। बरसत ही कत करत रिसेया। खेलन में काको गुसेया, हरिहारे जीते श्रीदामा। बरबस ही कत करत रिसेया, जाति पाति हमते बड़ नाही, नाही बसत तुम्हारी छेया।
अति अधिकार जमावत याते, जाते अधिक तुम्हारी गेया। रूठई करे तासों को खेले, रूठई करे तासों को खेले, रहे बैठी जह तह गवेया। सूरदास प्रभु खेल्यो चाहत, सूरदास प्रभु खेल्यो चाहत, दाऊ दियो करी नंद दुहेया, दारू दियो करी नंद दुहेया। <clears throat> चलिए इस पद्य का जो है अब हम इस पद्य के बारे में हम थोड़ा सा अर्थ जानेंगे इसका। सूरदास जी के जो ये पद्य है, इस पद्य का हम सबसे पहले संदर्भ समझेंगे। संदर्भ जो है सप्रसंग व्याख्या, जिससे प्रसंग जिसे कहते हो आप, वही। एक बार पुनः इसका उच्चारण देखते हैं। खेलन में काको गुसेया, हरिहारे जीते श्री दामा, बरबस हिकत करत रिसेया। जाति पाति हमते बड़ नाही, नाही बसत तुम्हारी छेया। अधि अधिकार जमावत याते, जाते अधिक तुम्हारी गेया। रूठई करे तासो को खेले, रह बैठी जह तह गवेया। सूरदास प्रभु खेल्यो चाहत, दाऊ दियो करी नंद दुहेया। तो चलिए इसके प्रसंग के बारे में जानते हैं। प्रस्तुत पद्यांश जो है आपकी हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग एक से भाग एक से लिया गया है। यह ऐसे लिखते हैं, प्रस्तुत पद्यांश हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग एक भाग एक से सूरदास द्वारा रचित पद्य से लिया गया है। इस पद में कवि ने भगवान श्री कृष्ण को खेल में हार जाने को बड़े स्वाभाविक रूप से चित्रित किया गया है, चित्रित किया है। श्रीदामा से हार जाने पर श्री कृष्ण हार स्वीकार नहीं करते और रूठकर एक तरफ बैठ जाते हैं। पुनः खेलने का मन होने पर वे नंद बाबा की दुहाई देकर श्रीदामा की दांव मतलब जय श्रीदामा के साथ खेलने के लिए तैयार हो जाते हैं। अपनी जो है बाजी मतलब जो अपना दांव देने के लिए तैयार हो जाते हैं। श्री कृष्ण की बाल सुलभ रीझ का व बाल लीला का सहज स्वाभाविक वर्णन बड़े सुंदर तरीके से इस पद्यांश के माध्यम से किया गया है। किसका? श्री कृष्ण की बाल सुलभ लीलाओं का वर्णन जो है बड़े ही स्वाभाविक एवं सहज सुंदर तरीके से चित्रण किया गया है। तो चलिए अब बाल सुलभ क्रीड़ाएं किस प्रकार से हम जानते हैं। अब कहते हैं खेलन में काको गुसेयो। श्री कृष्ण और श्रीदामा जो है, सुदामा जी यानी कि श्रीदामा का मतलब सुदामा, श्रीदामा जी खेल रहे थे।
और इसमें जो है खेलते खेलते जिसमें श्री कृष्ण जी क्या हो जाते हैं, हार जाते हैं। हारने पर भी में श्रीदामा को दाव देने से मना कर जाते हैं। खेलन में काको गुस्से हो, प्रथम पंक्ति में खेल में किस प्रकार का गुस्सा, खेल में किस प्रकार का गुस्सा, किस प्रकार का क्रोध। भाई खेल में सब बराबर होते हैं, हार भी होती है, जीत भी होती है, तो गुस्सा किस प्रकार का, गुस्सा नहीं करना चाहिए। हरि हारे जीते श्रीदामा, हरि जो है यानी कि भगवान श्री कृष्ण हारे, हार गए, श्रीदामा जीते। श्रीदामा क्या हो गए हैं, जीत गए हैं। बरबस ही करत, बरबस ही कत करत रिसेया, यानी कि जो है हारने के बाद भी श्रीदामा जो है श्रीदामा को दाव देने को तैयार नहीं होते और श्रीदामा पर क्रोधित होने लगते हैं। बरबस यानी कि बरसना, ठीक है, क्रोधित होना, गुस्सा होना, रिसेया मतलब गुस्सा होना, ठीक है। बरबस ही कत करत रिसेया, ठीक है, यानी कि जो है बिना किसी वजह के जो है हरि क्या कर रहे हैं, रूस रहे हैं, गुस्सा हो रहे हैं, ठीक है, किस पर, श्रीदामा पर क्रोधित होने लगते हैं। श्रीदामा तथा अन्य जो अन्य जो मित्र हैं श्री कृष्ण से कहते हैं, जाति पाति हमते बड़ नाही, नाही बसत तुम्हारी छेया। जब ये घटना घटती है कि श्रीदामा से गुस्सा हो जाते हैं और अपनी जो है हारने के पश्चात अपना दांव देने के लिए मना कर देते हैं श्री कृष्ण जी, और ऊपर से गुस्सा भी करते हैं, तो सुदामा जी और उनके मित्र जो है सब मिलकर के श्री कृष्ण जी क्या कहते हैं, जाति पाति हमते बड़ नाही, यानी कि तुम हम पर इतना क्रोध क्यों दिखा रहे हो। खेल पे सबसे पहले उनको कहते हैं कि तुम इतना क्रोध क्यों दिखा रहे हो, भाई खेल में कोई छोटा बड़ा थोड़ी ना होता है, सब बराबर होते हैं, सभी का बराबर अधिकार होता है। जो हारता है वो बाजी दे मतलब या दांव देता है, जो जीतता है वो खेलता है वो दोबारा। इस ये तो हार जीत हार जीत तो होती रहती है। श्री रामा फिर कृष्ण से कहते हैं, ठीक है, ना तो जाति में तुम हमसे बड़े हो, ना ही हम तुम्हारी शरण में रहते हैं। जाति पाति हमते बढ़ ना ही, ना ही बसत तुम्हारी छेया, यानी कि जो जाति है वो तुमसे हमसे जो है अधिक बड़ी नहीं है आपकी जाति, बल्कि हमारी जाति अधिक ऊंची ऊंची है तुमसे। नहीं बसत तुम्हारी छेया, और ना ही हम बसते हैं तुम्हारी छेया में, यानी कि तुम्हारी शरण में। ना ही बसत तुम्हारी छेया, ना ही हम तुम्हारी, ना ही बसते हैं हम तुम्हारी छेया में, यानी कि तुम्हारी शरण में नहीं रहते हैं हम, हम अपने घर पे रहते हैं, अपने उसमें रहते हैं आसियाने में। जो तुम इतनी ऐंठ दिखा रहे हो, आई कह रहे हैं भाई कि जाति जो है, जात ना तो तुम हमसे जाति में बड़े हो, ना हम तुम्हारी शरण में रहते हैं, फिर जो है तुम अब इतनी ऐंठ क्यों दिखा रहे हो, किस लिए दिखा रहे हो। यदि फिर आगे कहते हैं, अधि सॉरी अति अधिकार जमावत याते जाते अधिक तुम्हारी गेया। फिर सुदामा जी कहते हैं हाँ तुम्हारे पास हमसे अधिक गायें हैं। जाते अधिक तुम्हारी गेया, तुम्हारे पास हमसे अधिक गायें हैं, अति अधिकार जमावत याते, शायद इसलिए तुम इतना अधिकार जम, जता रहे हो, इतना अधिकार जता रहे हो, क्यों? क्योंकि तुम्हारे पास में हमसे अधिक गायें हैं, इसलिए। हम्म। आगे कहते हैं, रूठे करे तासों को खेले, रहे बैठे जह तह गवेया। आगे कहते हैं, खेल में रूठने वाले को, को खेल में रूठने वाले के साथ में रूठे ही करे तासों को खेलो, यानी कि उसके साथ में कोई खेलना पसंद नहीं करता, ना कोई बात करना पसंद करता है, ना कोई खेलना पसंद करता है। अपने मन में जो है सामने वाला ये सोचता है अगर इसको खिलाएंगे भी ये हार भी जाता है, दाव तो देगा नहीं, इससे बढ़िया इसको मत खिलाओ फालतू में। तो इस प्रकार से जो है कोई पसंद नहीं करेगा। ऐसा कहकर सभी ग्वाल वाले, ठीक है, इधर उधर बैठ जाकर बैठ जाते हैं। रहे बैठे जह तह गवैया में जो गवैया है, जह तह यहाँ वहाँ जा करके रहे बैठे बैठ जाते हैं कि जो है देखते हैं क्या कहते हैं थोड़ी देर में सोच विचार के। हालांकि श्री कृष्ण अंदरूनी मन से खेलना चाहते हैं। सूरदास प्रभु खेलियो चाहत, यानी कि सूरदास जी कह रहे हैं कि प्रभु जो हैं वो क्या करना चाहते हैं, प्रभु खेल लियो चाहत, यानी कि जो प्रभु हैं वो क्या करना चाहते हैं, वो खेलना चाहते हैं, खेलना चाहते हैं। तो जो है पर वे श्रीदामा पर भी एहसान रखते हुए कहते हैं कि देखो दोबारा खेल रहा हूँ। वो खेलना चाहते हैं इसलिए जो है सुदामा पर एहसान रखते हुए कहते हैं कि देखो मैं अब दोबारा खेल रहा हूँ, ठीक है। वे नंद बाबा की दुहाई देते हुए श्रीदामा की दांव बाजी लेने को तैयार हो जाते हैं। श्रीदामा की जो दांव थी यानी कि बाजी थी उसको देने को तैयार हो जाते हैं। किसकी दुहाई देते हुए? नंद बाबा की दुहाई देते हुए जो है, इसको हम दो तरीकों से कह सकते हैं। हम ये भी कह सकते हैं कि जो है श्री कृष्ण जी नंद बाबा की दुहाई देते हुए जो है अपना दाव देने के लिए तैयार हो जाते हैं। ये फिर हम ये भी कह सकते हैं श्री राम जो है श्री कृष्ण जी नंद बाबा की दुहाई देते हुए कहते हैं कि ऐसा दोबारा नहीं होगा, इसलिए जो है वो खेलने के लिए तैयार हो जाते हैं। ऐसा भी कह सकते हैं जो है श्री कृष्ण को सभी व्यक्ति नंद बाबा की दुहाई देते हुए कहते हैं कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, आप जो है खेलने के लिए तैयार हो जाए, तो श्री कृष्ण जी खेलने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो हम इस प्रकार से इसको लिख सकते हैं। तो चलिए एक बार हम पुनः पूरे जो है पद्य का एक बार अर्थ हम दोहरा लेते हैं, संपूर्ण पद्य का अर्थ को। श्री कृष्ण और श्रीदामा खेल रहे होते हैं, जिसमें श्री कृष्ण जी हार जाते हैं।
तो कहते हैं खेल में किस प्रकार का, सबसे सर्वप्रथम कहते हैं खेल में किस प्रकार का गुस्सा। तो खेल खेल में ही श्री कृष्ण जी हार जाते हैं और श्री दामा जीत जाते हैं। श्री दामा के जीतने के पश्चात में जब श्री कृष्ण का दाव देने की बारी आती है तो श्री कृष्ण जी मना कर देते हैं और श्री दामा पर क्रोधित हो जाते हैं और गुस्सा करने लग जाते हैं कि जो है मैं दाव नहीं दूँगा। श्रीदामा और उनके अन्य जो मित्र थे वे श्री कृष्ण से कहते हैं कि तुम इतना क्रोध क्यों दिखा रहे हो? खेल में कोई छोटा बड़ा नहीं होता है, सभी बराबर होते हैं। आप मिल तुमको या आपको क्रोध नहीं करना चाहिए। इस पर श्री दामा जी कहते हैं कि हाँ, तुम इसलिए क्रोधित हम पर क्रोध दिखा रहे हो कि जो है तुम हम पर, सॉरी क्षमा तुम हम पर किस लिए क्रोध दिखा रहे हो? श्री दामा जी कहते हैं, ना तो तुम्हारी जाति हमसे बड़ी है, ना बसत तुम्हारी छेया, ना ही तुम हम तुम्हारी शरण में रहते हैं। फिर इतना क्रोध किस लिए, इतनी ऐंठ किस लिए दिखा रहे हो आप? आगे कहते हैं श्री दामा जी, हाँ तुम इसीलिए इतनी अधिक ऐंठ दिखा रहे हो कि तुम्हारे पास हमसे अधिक गायें हैं, इसलिए तुम इतना अधिकार जमा रहे हो। अति अधिकार जमावत याते जाते तुम्हारी, जाते अधिक तुम्हारी गया। तुम अपना ज़्यादा अधिकार इसलिए जमा रहे हो क्योंकि तुम्हारे पास हमसे अधिक गायें हैं। रूठे ही करे तासों को खेलो। आगे श्रीदामा जी कहते हैं जो है खेल में रूठने वालों के साथ में कोई बैठता उठता नहीं है। खेल रूठे ही करे खेलों को तो तासों को खेलो, यानी कि जो है उनके साथ में कोई खेलना पसंद नहीं करता। ऐसा कहकर सभी ग्वाल वाले रही बैठे जह तह गवैया, इधर उधर जाकर के बैठ जाते हैं। जब थोड़ा समय बीतता है उसके पश्चात में सूरदास जी कहते हैं, सूरदास जी कहते हैं फिर कि जो प्रभु हैं वो खेलने चाहत, खेलना चाहते हैं, इसीलिए वे क्या करते हैं, दऊ दाऊ दियो कर नंद दुहाई, नंद बाबा की दुहाई देते हुए कहते हैं कि अब चलो ठीक है मैं दोबारा खेलता हूँ, और वो जो है सुदामा की, सुदामा के दिए हुए दाव को देने के लिए तैयार हो जाते हैं। इस प्रकार से हमने जो है सूरदास जी के द्वारा रचित प्रथम पद्य को जाना। मैं आशा करता हूँ सभी विद्यार्थियों को इस पद्य का अर्थ समझ में आया होगा, और किसी की अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो वह पूछ सकता है। एवं अगर किंचित थोड़ी बहुत जो है आपको तकलीफ हो रही है समझने में तो एक, एक या दो बार इस वीडियो को पुनः देखिए, जहाँ से मैंने सरलार्थ प्रारंभ किया है वहीं से। तो उम्मीद है कि आपको इसका अर्थ समझ में आ जाएगा, क्योंकि आप अगर ध्यान से ध्यान देकर भी पढ़ोगे तो भी आप स्वयं से इसका अर्थ निकाल सकते हो, इतना कठिन अर्थ नहीं है। चलिए, आज की कक्षा में सभी विद्यार्थियों के आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम इनका दूसरा पद्य जो है वो अगली कक्षा में पढ़ेंगे।